दोस्तो बॉलिवूड की इन मशूर अभिनेत्रियों को पैसे के लिए मशूर अंडरवर्ड डाउद इबरहिम के साथ सोना पड़ा था यह सभी अपने समय की टॉप की हीरोंज रही हैं दोस्तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और ताजा खबरे सबसे पहले जानने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब भी कर लिजिएगा आपको बता दें कि बॉलिवूर और अंडरवल्ड का रिष्टा बहुत ही पुराना रहा है चाहे वैं सही तरीके से रहा हो या फिर गलत तरीके से लेकिन ऐसे बहुत सारे हीरो और हीरोईंस रही हैं जिनके संबंद अंडरवल्ड की लोगों के साथ रही हैं चाहे उसके पीछे का कारण कुछ भी क्यों न हो ऐसे ही कुछ मशूर अभिनेत्रिया रही हैं जिनोंने अपने निजी जीवन में मातर पैसों के लिए अंडरवल्ड डाउद के साथ संबंद बनाई थे जैसे के हम यहां अंडरवल्ड डाउद अभिनेता की फिल्म जरूर देखता था उसकी नजर उस फिल्म में किसी भी खूपसरत अभिनेत्री पर पर पड़ती तो उसे हासल करने के लिए जी जन लगा देता था आपको जानकर हैरानी होगी कि एक समय तो ऐसा था कि दाओद इबराहिम का लोहा पूरी बॉल्यूड इंडस्ट्री में इसकदर मनवाया जाता था कि कोई भी फिल्म उनकी मनजूरी के बिना रिलीस तक भी नहीं हो पाती थी इसलिए बहुत सारे बड़े एक्टर्स को भी दाओद इबराहिम की शरल लेनी परती थी क्योंकि यह उनके करियर का सबाल भी होता था यहां तक कि बॉल्यूड की कई अबनेत्री ने थे अपने मनधाली के समय में दाओद के साथ शारीरिक संबन तक बना लिये थे इसे ऐसे नाम भी हैं जो के उसे में बॉल्यूड की सबसे टॉप की हीरोंज रह चुकी हैं और उनकी सबी मूविज भी हिट ही होती रही है इन अबनेत्री ने सबसे पहले नाम आता है मंदाकनी करीमी का जो के एक समय दाओद के साथ उनके घर दुबई में भी रहने लगी थी इसके इलावा मिनाक्षी से शादरी और अनीता आयूब भी ऐसी अबनेत्री हैं रही हैं जिनने किसी ना किसी वज़ा से दाओद के साथ नाजायर संबंद बनाने पड़े थे लेकिन इसके बदले में दाओद इबरहिम ने इन्हें इतना ज्यादा पैसा दिया कि इन्हें दोबारा कभी भी अपनी जिंदगी में काम करने की जरूरत नहीं पड़ी तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि इन्हें बनीत्रियों ने पैसों के लिए दाओद के साथ जो रिष्टे बनाएवे सही थे या नहीं हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताईएगा अगर आपको ये वीडियो अची लगी तो प्लीज से लाइक करें और शेयर करें दुनिया बर की वाइरल बात जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें